आप इंजीनियरिंग स्टूडेंट हैं, आप फिटर हैं, फैब्रिकेटर हैं, Foreman हैं और आप जॉब ढूंढ रहे हैं, आपको जॉब नहीं मिल रहा है, आप Interview में फेल हो रहे हैं, Interview में पास नहीं हो रहे हैं, आप जब भी Interview देने जाते हैं, गल्फ के लिए हो चाहे इंडिया के लिए हो, निराश होकर वापस आते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही फायदेमंद होने वाला है, क्योंकि ठोकर खाने से ही आदमी सीखता है। इसीलिए इस वीडियो को आप अंत तक देखें। मैं इसमें बताने जा रहा हूँ टॉप 20 क्वेश्चन और आंसर, जो कि नॉर्मली हर एक Interview में पूछा जाता है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। Welcome to my channel Young Mind Mechanical. चलिए वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम जो टॉपिक के ऊपर आज बात करने जा रहे हैं वो है top 20 question answer piping construction related to oil and gas and refinery project. तो इसमें मैंने इजी से डिफिकल्ट क्वेश्चन को 1 से 20 में सजाया है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल construction में यूज होने वाला सबसे ज़्यादा है Piping. कोई भी construction oil and gas refinery में Piping ही सबसे ज़्यादा यूज होता है। तो पर्टिकुलर आज मैं Piping के ऊपर ही बात करने जा रहा हूँ। तो जो भी Piping के फिटर है, फैब्रिकेटर है, चाहे वो Foreman है, Supervisor Engineer, सबके लिए फ़ायदेमंद होने वाला है। मैंने इसको बेसिक क्वेश्चन से शुरू किया है, मतलब जो बेसिक क्वेश्चन है वो सबसे पहले रखा है, और जो डिफिकल्ट क्वेश्चन है वो मैंने लास्ट में रखा है। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो फर्स्ट क्वेश्चन जो मैंने सेट किया है, जो पहला क्वेश्चन है, what is pipe और what is piping. Pipe और Piping क्या होता है? अगर इसको बोला जाए तो this is a hollow cylindrical system which help to transfer a liquid और fluid from one place to another place. मतलब एक ऐसा ये सिस्टम है जो बहने वाला कोई भी सामान, मतलब कोई भी फ्लूइड, कोई भी लिक्विड, कुछ भी तरल पदार्थ जो होता है, एक जगह से दूसरे जगह ले जाने में साहाଯ୍य करता है, हेल्प करता है। मतलब इन ए वर्ड हम इसको बोल सकते हैं ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम। मतलब जैसे हम लोग बस में, ट्रक में कोई माल भेजते हैं, बस में आदमी जाता है, ट्रक से कोई माल को एक जगह से दूसरी जगह भेजते हैं, वैसे ही लिक्विड को एक जगह से दूसरे जगह भेजने के लिए इसका ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम है, वो सिस्टम है Piping. नेक्स्ट क्वेश्चन है, Piping में यूज होने वाला मटेरियल्स, कौन सा कौन सा मटेरियल का पाइप देखने को मिलता है इंडस्ट्री में।
वैसे तो बहुत सारा है, जैसे है, फाइबर है, आपका प्लास्टिक है, स्टील है, कॉपर है, लेकिन normally oil and gas refinery project में हम लोग जो यूज करते हैं सबसे ज़्यादा वो स्टील होता है। स्टील में बहुत सारा पार्ट है, SS है, CS है, LTCS है, नेस है, बहुत सारा ऐसा पार्ट है। लेकिन इसके अलावा भी जैसे कंक्रीट का भी होता है, सिविल का जो ड्रेनेज लाइन होता है वो कंक्रीट का पाइप होता है, उसका भी वही काम है, पानी को एक जगह से दूसरी जगह तक फ्लो करना। तो मेरा बोलने का मकसद ये है, बहुत तरह का मटेरियल इसमें यूज होता है। पाइप तो आपने सुना, ट्यूब क्या होता है? ट्यूब भी सेम है, ये भी होलो सिलिंड्रिकल शेप का ही होता है, ये भी वैसा ही सेम है, लेकिन फर्क क्या है, ये स्मॉल बोर में ट्यूब यूज होता है, ट्यूबिंग, और Piping जो है हाई प्रेशर में और बिग बोर में यूज होता है। लेकिन ट्यूब का और पाइप में और एक फर्क है, पाइप को हम लोग शेड्यूल से डिनोट करते हैं, पाइप का एक थिकनेस होता है, हम लोग थिकनेस से आइडेंटिफाई करते हैं, लेकिन ट्यूब में थिकनेस से नहीं, आइडेंटिफिकेशन गेज से होता है ट्यूब का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं, वो है Piping में कौन सा कौन सा फिटिंग्स का यूज होता है। चलिए आंसर जानने की कोशिश करते हैं। जैसे हो गया एल्बो हो गया, फ्लांज हो गया, टी हो गया, रिड्यूसर हो गया, उसके बाद वेल्डोलेट है, सोकोलेट है, डिपोलेट है, बहुत सारा टाइप्स ऑफ फिटिंग्स है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जानने की कोशिश करते हैं, Piping में पाइप को कैसे स्पेसिफिकेशन, Piping का स्पेसिफिकेशन कैसे लिखा जाता है, फिटिंग्स का स्पेसिफिकेशन कैसे लिखा जाता है। सपोज हमको एक पाइप का स्पेसिफिकेशन लिखना है या कोई पाइप को हमको ड्राइंग से मिला के चेक करके लाना है कहीं से, तो हम क्या क्या लिखेंगे, मीन्स पाइप का स्पेसिफिकेशन क्या है। तो जैसे पाइप का अगर स्पेसिफिकेशन लिखेंगे तो सबसे पहले हमको लिखना पड़ेगा पाइप का साइज लिखना है, पाइप का मटेरियल कोड लिखना है, SS है, CS है, सबका एक ASTM code होता है, वो कोड लिखना पड़ेगा आपको। उसके बाद उसका शेड्यूल लिखना है, मतलब वो थिकनेस। देखिए पहले पाइप का साइज लिखना है, कितना इंच का पाइप है, इंच में और mm में किसी में भी आप लिख सकते हैं। उसके बाद आपको उसका शेड्यूल लिखना है, शेड्यूल मतलब उसका थिकनेस पता चलेगा कि हाँ इतना mm का वो पाइप है। इसके बाद आपको लिखना है ASTM code, मतलब वो पाइप SS का है, CS का है, ये कोड आपको उधर लिखना है। नेक्स्ट, अगर मैं एक एल्बो इशू करने जा रहा हूँ, अगर एक एल्बो तो उसका स्पेसिफिकेशन क्या लिखेंगे, उसमें भी सेम है, साइज लिखना होगा पहले, शेड्यूल लिखना पड़ेगा, उसके बाद उसका डिग्री लिखना है। एल्बो 2 डिग्री का होता है, सपोज 90 डिग्री और 45 डिग्री नॉर्मली। उसके बाद आप कोई भी डिग्री में एल्बो को फैब्रिकेट कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम। तो अगर 45 डिग्री है तो आप उसमें लिखो, पहले लिखो साइज, उसके बाद थिकनेस मतलब शेड्यूल, उसके बाद लिखो आप 90 डिग्री 45 डिग्री कौन सा है, उसके बाद मटेरियल का कोड लिखो, ASTM code लिखो उसमें।
ठीक है। उसके बाद भी लॉन्ग रेडियस, शॉर्ट रेडियस, ये भी उस पर स्पेसिफिकेशन है, वो भी लिखना पड़ता है। चलिए अब हमको फ्लांज इशू करना है, तो फ्लांज के लिए क्या स्पेसिफिकेशन होता है? फ्लांज में इशू करना है तो हमको फ्लांज का साइज लिखना है पहले। तो सबसे पहले साइज लिखना है, उसके बाद उसमें रेटिंग होता है, क्लास होता है, 150 से लेके 2500 तक उसमें क्लास है। तो हमको सपोज 150 का मतलब 150 क्लास का एक फ्लांज चाहिए, तो मैं पहले लिखेगा क्या, पहले लिखना पड़ेगा साइज, उसके बाद उसका क्लास, मतलब वो कितने क्लास का फ्लांज है, उसके बाद उसका फेस का भी टाइप होता है, जैसे प्लेन फेस होता है, रेस फेस होता है, RTJ type face होता है, तो हमको वो भी लिखना है, रेस फेस लिखना है, CS का है, SS का है, वो भी मटेरियल कोड भी आपको इधर लिखना है, ठीक है। हम जानने की कोशिश करेंगे Piping में सबसे ज़्यादा यूज होने वाला कुछ शॉर्ट फॉर्म्स, जैसे ID, OD, CF, elbow centre, ये सब क्या होता है। तो पहले ID, ID मतलब इनर डाया, जो पाइप होता है ना उसका जो इनसाइड का जो डायमीटर है उसको हम ID बोलेंगे। और OD outer diameter, मतलब जो अगर आउटसाइड टू आउटसाइड अगर मेजर करेंगे तो उसको OD बोलेंगे। ID और OD को माइनस कीजिएगा तो आपको पाइप का थिकनेस मिल जाएगा। चलिए नेक्स्ट, उसके बाद CF, CF मतलब सरकमफरेंस, पाइप का जो टोटल एरिया, टोटल सरकमफरेंस है ना, उसको बोला जाता है CF। CF निकालने का एक फॉर्मूला है पाई डी, मतलब पाई के साथ में आपको डी डायमीटर को मल्टीप्लाई करेंगे तो CF निकलेगा। इसके बाद चले जाते हैं एल्बो सेंटर में। एल्बो सेंटर कैसे निकाला जाए? एल्बो दो तरह का होता है, मैंने पहले भी ये बोला था, long radius and short radius, दोनों का अलग अलग फॉर्मूला है। लॉन्ग रेडियस अगर एल्बो है तो एल्बो सेंटर निकालने के लिए आपको 1.5 इंटू डी, जो फॉर्मूला है 1.5 इंटू डी, मतलब डायमीटर के साथ में 1.5 मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। अगर ये शॉर्ट रेडियस है तो ओनली 1 इंटू डी, मतलब जो उसका जो डायमीटर है वही उसका एल्बो सेंटर है। अब मैं थोड़ा बता दूं एल्बो सेंटर निकालने की जरूरत क्या पड़ता है। अगर मैं कोई भी आप अगर आप कोई भी स्पूल फैब्रिकेशन करने जाएंगे तो उसमें एल्बो सेंटर निकालने का इसके लिए जरूरत पड़ता है, जो लेंथ दिया रहता है ना एल्बो सेंटर के साथ दिया रहता है, मतलब ये एक पोजीशन से दूसरे पोजीशन जहां से एल्बो लग के टर्न हो रहा है वो एल्बो का सेंटर तक का दिया रहता है। तो आपको एल्बो के साथ पाइप जोड़ना है तो एल्बो सेंटर नहीं जानेंगे तो आपको पाइप का जो कट लेंथ है वो आइडेंटिफाई नहीं कर सकते। सब ड्राइंग में एल्बो सेंटर नहीं लिखा रहता है, सब ड्राइंग में पाइप का कट लेंथ नहीं लिखा रहता है, इसके लिए ये जानना बहुत ही जरूरी है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। What is spool? ये स्पूल वर्ड मैंने अभी थोड़ा देर पहले भी आपने सुना होगा, या फिर अगर आप इस इंडस्ट्री में काम करते हैं तो ये स्पूल वर्ड बहुत ज़्यादा सुना होगा। स्पूल क्या है?
एक्चुअली ये स्पूल क्या है, अगर जो कोई भी फेब्रिकेशन करते हैं हम Piping में, तो Piping में क्या है, जो ड्राइंग जो रहता है ना, पार्ट पार्ट में हम उसको डिवाइड करके, अगर वो बड़े लेंथ का है, 12 मीटर, 16 मीटर, 20 मीटर, जितना भी बड़ा अगर लेंथ का अगर पाइप है और उसके ऊपर में वो एल्बो लगा हुआ है, कहीं से कहीं से टर्न है, कहीं से अप है, कहीं कोई फिटिंग्स लगा हुआ है, तो उसको स्पूल में, छोटा छोटा स्पूल में एज पर रिक्वायरमेंट, मतलब इरेक्शन का भी हमको देखना पड़ेगा कि इरेक्शन कर सकते नहीं कर सकते, उसको ट्रांसपोर्टेशन कर सकते, पेंटिंग ब्लास्टिंग कर सकते, बहुत कुछ दिमाग में रखने के बाद जब Piping का स्पूल, मतलब Piping में मार्किंग करना पड़ता है, आइसोमेट्रिक में मार्किंग करना पड़ता है, स्पूल वाइज उसको डिवाइड कर देते हैं, उसके बाद उसका फेब्रिकेशन शुरू करते हैं। तो स्पूल मतलब जो टोटल जो आइसोमेट्रिक में जो Piping है, जो ड्राइंग में है, उसको पर्टिकुलर छोटा छोटा पार्ट में डिवाइड कर देना। करने के बाद उसको हम स्पूल नंबर 1, 2, 3 से आइडेंटिफाई करते हैं, इसको स्पूल बोलते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है वेल्डिंग, मतलब Piping में कौन सा कौन सा वेल्डिंग नॉर्मली यूज होता है। तो देखिए सबसे ज़्यादा यूज होता है जो Piping में वो है आर्क एंड आर्गन। आर्गन मतलब TIG, tungsten inert gas welding, और आर्क है मतलब SMAW, submerge arc welding. Submerge arc welding में क्या होता है, इसमें इलेक्ट्रोड यूज होता है, मतलब इसमें 2.5, 3.15, 4 mm होता है और इसमें कोई गैस का जरूरत नहीं है। नॉर्मली एक वेल्डिंग मशीन से प्लस माइनस कनेक्शन करने के बाद जो होल्डर होता है, होल्डर में इलेक्ट्रोड को पकड़ के वेल्डिंग कर सकते हैं आप। वेल्डिंग करेंगे मतलब जो इलेक्ट्रोड होता है उसमें फिलर मेटल होता है उसके अंदर, इलेक्ट्रोड के अंदर। जब आप जॉइंट में वेल्डिंग करेंगे तो वो जॉइंट को धीरे धीरे भरता जाएगा। अब आर्गन वेल्डिंग या टिग वेल्डिंग क्या है? टिग वेल्डिंग में इलेक्ट्रोड यूज नहीं होता है, ना ही कोई उसमें कोई कोटिंग होता है। इसमें क्या है, इसमें टंगस्टन, जो टंगस्टन होता है वो टॉर्च में लगा हुआ रहता है और इसमें एक इनर्ट गैस यूज होता है, वो है आर्गन। आर्गन गैस और टंगस्टन, ये दोनों जब फिलर और पाइप मटेरियल जब इसको उसके कांटेक्ट में आता है तो टेम्परेचर क्रिएट करता है और फिलर से वेल्डिंग को कंप्लीट किया जाता है। फ्लांज का टाइप, कितने तरह का फ्लांज इंडस्ट्री में यूज होता है? सबसे ज़्यादा जो यूज होता है वो है वेल्ड नेक फ्लांज, उसके बाद लेफ्ट जॉइंट फ्लांज, उसके बाद है थ्रेडेड फ्लांज, उसके बाद है एल्बो फ्लांज। ऐसा बहुत सारा फ्लांज है। अगर पर्टिकुलर एक इसके ऊपर में अगर आपको वीडियो देखना है तो मैं लिंक में डिस्क्रिप्शन डाल दूंगा। फ्लांज का टाइप्स, एल्बो का टाइप्स, फ्लांज का फेस का टाइप्स, पूरा डिस्क्रिप्शन डिटेल्स में मेरा एक वीडियो बना हुआ है, मैं इसके डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा लिंक, आप उसको देख लेने का।
चलिए अब हम जानने की कोशिश करते हैं वाल्व। वाल्व जो होता है उसका टाइप्स और उसका यूज के बारे में। जैसे कितने तरह का वाल्व नॉर्मली इंडस्ट्री में यूज होता है, जैसे हो गया ball valve, globe valve, gate valve, control valve, butterfly valve, needle valve etcetera. बहुत सारा वाल्व है। तो कुछ वाल्व का मैं फंक्शन और क्यों यूज होता है, चलिए इस पे बात करते हैं। जैसे गेट वाल्व, गेट वाल्व कहाँ पे यूज होता है? गेट वाल्व नॉर्मली वहाँ उस लाइन पे यूज होता है जहाँ पे हमको फ्लो को रेगुलेट करने के लिए सडनली उसको हम बंद कर सकते हैं और सडनली खोल सकते हैं। फ्लो को ज़्यादा माने धीरे धीरे ना उसको बंद कर सकते हैं ना धीरे धीरे खोल सकते हैं, मतलब फ्लो को ज़्यादा रेगुलेट नहीं करना है, सडनली ओपन सडनली क्लोज, वहाँ पे गेट वाल्व यूज होगा। अब आगे है ग्लोब वाल्व। ग्लोब वाल्व क्या है? वो आपका फ्लो को कंट्रोल करेगा। ग्लोब वाल्व ऐसा जगह पे हम लगाएंगे जहाँ पे हमको बहुत धीरे धीरे हमको प्रेशर को ड्रॉप करना है या प्रेशर को इंक्रीज करना है, फ्लो को कंट्रोल करना है, वहाँ पे ग्लोब वाल्व लगाएंगे। धीरे धीरे वो कंट्रोल कर सकता है फ्लो को। लेकिन गेट वाल्व फ्लो कंट्रोल तो ये भी होता है, ये भी लाइन को चालू करेगा बंद करेगा, लेकिन ये सडनली ऑन होगा सडनली ऑफ होगा। लेकिन जो ग्लोब वाल्व होता है उसमें आप फ्लो कंट्रोल कर सकते हैं। और जब कंट्रोल वाल्व होता है वो ऑटोमेटिक होता है, उससे आप पैनल पे बैठ के ऑटोमेटिकली न्यूमेटिक वाल्व होता है, वो न्यूमेटिक ऑटोमेटिकली वो अपना कंट्रोलिंग करेगा, फ्लो जितना चाहे उतना फ्लो रेगुलेट करेगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। पहले मैंने बोला इंडस्ट्री में यूज होने वाला Piping मटेरियल के बारे में, जैसे SS है, CS है, गैल्वेनाइज है, CS galvanise, LTCS, alloy steel, ऐसा बहुत सारा मटेरियल Piping में यूज होता है। एक जो कॉमन क्वेश्चन है और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो अक्सर ये पूछा जाता है, क्या SS के साथ CS का हम वेल्डिंग कर सकते हैं क्या? SS अलग है मटेरियल, CS अलग है, और दोनों को क्या हम जोड़ सकते हैं क्या? ये पॉसिबल है क्या? तो इसका आंसर है यस, ये पॉसिबल है। SS के साथ CS हम जोड़ सकते हैं, लेकिन इसका थोड़ा प्रिकॉशन लेना पड़ेगा। इसमें क्या है, इसमें स्पेशल इलेक्ट्रोड यूज करना पड़ेगा। वो इलेक्ट्रोड जो है उसका कोड है 309। 309 का इलेक्ट्रोड यूज करना पड़ेगा, SS का इलेक्ट्रोड है, तभी आप SS CS को जोड़ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is flange face height. Flange का जो फेस होता है उसका हाइट क्या है, वह हाइट कितना होता है कौन सा फ्लैंज का? तो इसका आंसर है, ये जो फ्लैंज का क्लास होता है, रेटिंग होता है, उसके हिसाब से उसका जो फेस होता है ना उसका हाइट कम या ज़्यादा होता है।
इसका भी एक मैंने एक डिटेल्स वीडियो बनाया है, उसका भी लिंक मैं मेरे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहां जाके देख सकते हैं। डायग्राम का हिसाब से, डायग्राम के साथ मैंने उसमें समझाया है। तो चलिए अभी इन ए वर्ड अगर बोलना जाए तो 150 से 300 क्लास का जो फ्लैंज होता है उसमें जो फेस हाइट होता है वो होता है 1.5 mm, और 400 टू 2500 जो क्लास का जो फ्लैंज होता है उसमें होता है अप्रोक्स अप टू 6 mm flange का फेस हाइट। चलिए नेक्स्ट जानने की कोशिश करते हैं हम कि गैस कटिंग क्या होता है। गैस कटिंग क्या होता है? गैस कटिंग मतलब कोई भी Piping, कोई भी मटेरियल, मतलब एसएस को हम नहीं काट सकते, सीएस को, गैल्वेनाइज को भी नहीं काटते गैस कटिंग से। मतलब गैस कटिंग यह है कोई भी कटिंग करने के लिए, कोई भी स्ट्रक्चर मटेरियल हो चाहे पाइप हो, कटिंग करने के लिए जो हम इस्तेमाल करते हैं जो सिस्टम, उसको गैस कटिंग बोलते हैं। उसमें क्या होता है, इसमें डीए गैस होता है, डाई एसिटिलीन, और उसके साथ ऑक्सीजन को जोड़ के हम फ्लेम पैदा करते हैं। फ्लेम, ऑक्सीजन का टेम्परेचर, ऑक्सीजन का मात्रा जितना बढ़ाएंगे वो फ्लेम उतना ज़्यादा हेवी होगा और उतना ज़्यादा थिकनेस को वो काट सकता है। गैस कटिंग क्या होता है? गैस कटिंग क्या होता है? गैस कटिंग मतलब कोई भी Piping, कोई भी मटेरियल, मतलब एसएस को हम नहीं काट सकते, सीएस को, गैल्वेनाइज को भी नहीं काटते गैस कटिंग से। मतलब गैस कटिंग यह है कोई भी कटिंग करने के लिए, कोई भी स्ट्रक्चर मटेरियल हो चाहे पाइप हो, कटिंग करने के लिए जो हम इस्तेमाल करते हैं जो सिस्टम, उसको गैस कटिंग बोलते हैं। उसमें क्या होता है, इसमें डीए गैस होता है, डाई एसिटिलीन, और उसके साथ ऑक्सीजन को जोड़ के हम फ्लेम पैदा करते हैं। फ्लेम, ऑक्सीजन का टेम्परेचर, ऑक्सीजन का मात्रा जितना बढ़ाएंगे वो फ्लेम उतना ज़्यादा हेवी होगा और उतना ज़्यादा थिकनेस को वो काट सकता है। करते हैं पाइप फिटअप कैसे होता है। इतना देर से तो हम लोगों ने पाइप क्या है, उसमें क्या क्या फिटिंग्स यूज होता है, वेल्डिंग कैसे होता है, कौन सा कौन सा मटेरियल होता है, बहुत सारा क्वेश्चन का डिस्कस किया। अब चले आते हैं फेब्रिकेशन में। Piping का फेब्रिकेशन कैसे किया जाए। सपोज आप एक फिटर है, फैब्रिकेटर है, आपको एक ड्राइंग मिल गया, आपको ये स्पूल या पाइप को फेब्रिकेशन करना है, आपको ये पाइप और ये स्पूल को फेब्रिकेशन करना है। तो फर्स्ट एक्टिविटी आपका क्या होगा? फर्स्ट ऑफ ऑल आपको ड्राइंग का हिसाब से मटेरियल का सिलेक्शन करना है। मतलब उसमें कौन सा पाइप लग रहा है, ड्राइंग में वो स्पेसिफिकेशन लिखा हुआ है, SS है, CS है, उसका थिकनेस क्या है, वो स्पेसिफिकेशन के हिसाब से वो पाइप को आपको लेकर आना है। उसके बाद उसमें कौन सा फिटिंग्स लग रहा है, एल्बो लग रहा है, फ्लांज लग रहा है, उसका क्या स्पेसिफिकेशन है। परफेक्ट स्पेसिफिकेशन मैच करने के बाद आगे का प्रोसेस में हमको बढ़ना पड़ेगा फिटअप की तरफ। चलिए सब स्पेसिफिकेशन मैच कर लिया हमने, पाइप फिटिंग्स इकट्ठा कर लिया, उस हिसाब से अब हमको क्या करना है, अब हमको बिवेलिंग करना है। मतलब पाइप का जो फेस होता है जहां बट वेल्ड होगा पाइप के साथ, अगर आपका बट वेल्ड ज्वाइंट है, एल्बो का है, फ्लांज का है या पाइप टू पाइप है, तो वो ज्वाइंट करने के समय वहाँ पे सबसे पहले हमको बिवेलिंग बनाना पड़ेगा और राइट एंगल से चेक करना पड़ेगा वो फेस जो है वो बराबर हो रहा नहीं हो रहा है, और स्ट्रेटनेस उसका सही रखना पड़ेगा। और बिवेलिंग बनाने के बाद उसका जो एंगल है, बिवेलिंग का एंगल 37.5 होना चाहिए। उसके बाद क्या है, उसका जो रूट फेस होता है ना, जहाँ से रूट वेल्डिंग चालू होगा, उसका 1 mm कम से कम मिनिमम होना चाहिए उसका थिकनेस। फेस मैंने बना लिया, अब क्या करेंगे, सपोज पाइप का भी फेस बना लिया, एल्बो का भी फेस बना लिया, जिसके साथ दोनों को जोड़ना है। दोनों को फेस बनाने के बाद, बिवेलिंग बनाने के बाद उसको सही तरीके से स्टैंड के ऊपर में अपना स्पीड लेवल, वाटर लेवल करके स्ट्रेट करने के बाद पाइप को रखना है, एल्बो को भी स्ट्रेट करने के बाद रखना है। अब हमको ड्राइंग में देखना है वो डायरेक्शन 90 डिग्री का है, 45 डिग्री का है, लेफ्ट में जा रहा है, राइट में जा रहा है, अप हो रहा है, डाउन हो रहा है, उस हिसाब से डायरेक्शन चेक करने के बाद एल्बो को फिटअप करना है। फिटअप करने के बाद अगर 90 डिग्री है तो उसका 90 डिग्री भी चेक करना है। स्पीड लेवल लगा के उसका वर्टिकलिटी से चेक करना है। लाइन डोरी लगाने के बाद 90 डिग्री चेक करना है, उसको राइट एंगल से उसको चेक करना है। ये सब होने के बाद आप क्यूसी इंस्पेक्शन के लिए ऑफर कर सकते हैं। नेक्स्ट हम जानने की कोशिश करेंगे जॉइंट, मतलब फ्लांज टू फ्लांज जॉइंट और pipe to pipe welded joint और फ्लांज जॉइंट, ये दोनों का अंदर अंतर क्या है। देखिए, पाइप टू पाइप जो वेल्डिंग कर रहे हैं वो भी एक जॉइंट है, और पाइप में एक फ्लांज लगाया, दूसरे पाइप में एक फ्लांज लगाया, उसको जो जॉइंट किया वो भी एक जॉइंट है। दोनों का सेम काम है, आपको लीकेज नहीं आने देगा, लाइन को कंटिन्यू करेगा। दोनों का अंदर जो मेन डिफरेंस है, पाइप टू पाइप जो वेल्डेड जॉइंट है वो परमानेंट जॉइंट है, उसको मैं रिमूव नहीं कर सकता, उसको काटना पड़ेगा। अगर आपको एक दूसरे को जो जॉइंट किया अगर हटाना है तो काटना पड़ेगा। लेकिन जो फ्लैंज टू फ्लैंज जॉइंट है वो परमानेंट जॉइंट नहीं है, उसको कभी भी आप मेंटेनेंस पर्पज से खोल सकते हैं इजीली। नट बोल्ट लगा हुआ रहता है, इजीली उसको रिमूव करके आप खोल सकते हैं।
अब जो हम बात करने जा रहे हैं वो है हाइड्रो टेस्ट। हाइड्रो टेस्ट में क्या होता है, एक्चुअली टेस्टिंग करके देखा जाता है जो पाइपलाइन हो, चाहे कोई वेसल हो, कोई टैंक हो, कुछ भी जो इक्विपमेंट हो जो बनाया गया है, एक्चुअली उसको टेस्ट करके चेकिंग किया जाता है कि ड्यूरिंग ऑपरेशन उसमें कोई तरह का प्रॉब्लम ना आए, ऑपरेशन के समय वो फट ना जाए या फिर डैमेज ना हो जाए। इसके लिए जो उसका जो डिजाइन प्रेशर होता है ना, उससे 1.5 टाइम्स ज़्यादा प्रेशर पे उसको पानी के द्वारा चाहे एयर से भी होता है, इस पर प्रोसीड्योर टेस्टिंग करके देखा जाता है। तो हाइड्रो टेस्ट बहुत वास्ट सब्जेक्ट है, इसमें बहुत सारा पॉइंट है, ये शॉर्ट टाइम के अंदर मैं डिस्कस नहीं कर सकता। पर्टिकुलर एक हाइड्रो टेस्ट के लिए मैं वीडियो बनाऊंगा, आपको लिंक इस वीडियो के नीचे डाल दिया जाएगा, आप पर्टिकुलर हाइड्रो टेस्ट के लिए वहाँ पे जाके देख सकते हैं। लेकिन मैं इन ए वर्ड शॉर्ट में जो मैं आपको बोल सकता हूँ वो है, हाइड्रो टेस्ट एक प्रोसेस है जिसमें वो पाइप हो, वेसल हो, टैंक हो, कुछ भी हो, उसमें प्रेशर चढ़ाने के बाद एक प्रेशर चढ़ाने का एक प्रोसेस है। वो प्रेशर चढ़ाने के बाद उसको 1 घंटा हो, आधा घंटा हो, इस पर प्रोसीडियर उसको वेट करना पड़ेगा। वेट करने के बाद उसमें कहीं से लीकेज हो रहा है, कोई जॉइंट से लीकेज आ रहा है, नहीं आ रहा है, पूरा अच्छे तरीके से उसका चेक करना पड़ेगा। और उसमें ग्राफ भी लगा रहता है। वो ग्राफ में ये चेक करना है कि जो 1 घंटा सपोज मैंने प्रेशर होल्ड किया, उसमें अगर प्रेशर ड्रॉप हो रहा है, नहीं हो रहा है। प्रेशर ड्रॉप होगा तो हाइड्रो टेस्ट तो फेल हो जाएगा। प्रेशर ड्रॉप नहीं होना चाहिए और लीकेज वगैरह कहीं से नहीं होना चाहिए। यही इंस्पेक्शन करने के लिए हाइड्रो टेस्ट किया जाता है। इसमें और एक आपको बोलना चाहूँगा, जो इसमें जो प्रेशर गेज यूज होता है ना, वो जो इसका जो टेस्ट प्रेशर होता है ना, उससे 1.5 से लेके 4 टाइम्स ज़्यादा कैपेसिटी वाला प्रेशर गेज यूज़ करना पड़ता है।
ASME and ASTM code आपको मैं बताना चाहूँगा। एक्चुअली ASME मतलब American Society for Mechanical Engineers और ASTM American Society for Testing and Material. Actually जो ASME है वो पूरा वर्ल्ड का अंदर कोई भी तरह का जो construction है ना, उसका construction का पूरा प्रोसीडियर उसके अंदर लिखा हुआ है। हर एक अलग अलग कोड है, समझ लीजिए वो एक लॉ है, उसको मान के ही आपको ऑयल एंड गैस हो, पावर प्लांट हो, कोई भी construction करना है, उसमें हर एक कोड लिखा हुआ है, कौन सा कोड में क्या डिटेल्स है सब लिखा हुआ है। जैसे B31.0 30 में लिखा हुआ है, जैसे पावर piping हो गया, उसके बाद रिफाइनरी का अंदर प्रोसेस Piping हो गया, पानी का Piping हो गया, फ्यूल गैस का Piping हो गया, उसके बाद जो स्लरी का एक Piping होता है वो हो गया, बिल्डिंग का Piping हो गया। हर एक चीज़ का अलग अलग कोड है। वो कोड मैंने आपको इधर डाल दिया है, आप स्क्रीनशॉट लेके भी अच्छे से पढ़ सकते हैं उसको। कोड एक्चुअली बहुत बड़ा वास्ट सब्जेक्ट है और ये कोड में A to Z आपको लिखा हुआ है और वो जो लिखा हुआ है उसी को मान के चलने के लिए ASTM code है। ASTM code ये इंश्योर करता है जो ASME में लिखा हुआ है उसको मान के चला जाए। मैंने पहले भी बोला है, Piping हो, चाहे फिटिंग्स हो, चाहे वाल्स हो, चाहे नट बोल्ट्स हो, सबका ASTM एक कोड होता है स्पेसिफिकेशन के लिए। वो कोड देखिए स्लाइड में मैं वन बाय वन दिखा रहा हूँ, आप स्क्रीनशॉट लेके अच्छे से इसको स्टडी कर लीजिए। हर एक कोड जो है, हर एक पाइप का, हर एक मटेरियल्स का अलग अलग है, सब स्पेसिफिकेशन में अच्छे से लिखा हुआ है, आप इसको अच्छे से नोट कर लीजिए। इसमें आप अच्छे से देखेंगे तो समझ में आएगा SS मतलब stainless steel, alloy steel, LTCS, सबका अलग अलग कोड है, सब में डिफरेंस है। सबका कोड फिटिंग्स का अलग है, पाइप का अलग है, फ्लांज का अलग है, नट बोल्ट का अलग है, वाल का अलग है। ये कोड आपको याद करना पड़ेगा। ये कोड ड्राइंग में सपोज ये कोड लिखा हुआ रहेगा तो आपको ये आइडेंटिफाई करना है कि ये कौन सा मटेरियल है। धीरे धीरे आप स्टडी करेंगे तो आपको ये याद हो जाएगा।
ये SME code और ASTM code बहुत ही ज़्यादा वाइटल है। ड्राइंग में सब लिखा हुआ डिटेल्स रहेगा, आपको ये वेरीफाई कर लेना है जो मैं जो फैब्रिकेशन करने जा रहा हूँ वो सही है कि नहीं है। चलिए वीडियो को अंत तक देखने के लिए शुक्रिया। मैंने जैसे बोला था वीडियो के अंत में आपको कुछ फिटिंग्स का इमेज दिखाऊंगा। अभी वो सब इमेज चल रहा है, जैसे पाइप हो गया, फ्लैंज हो गया, एल्बो हो गया। और वीडियो को अंत तक देखने के लिए शुक्रिया। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, क्योंकि इंजीनियरिंग construction रिलेटेड वीडियो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। चलो शुक्रिया।